हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो आप सभी लोगों के लिए जो है यहाँ पर मॉर्निंग अपडेट लाई गई है और इस मॉर्निंग अपडेट के सेशन में आपको तीन बड़ी अपडेट देखने को मिलेगी। एक, आपको सत्तर हजार पदों पर जो शिक्षक भर्ती आ रही है उसकी प्रक्रिया शुरू कर दी गई, उसको लेकर के अपडेट है, उसको हम लोग देखने वाले हैं। साथ ही साथ रेलवे में नौ हजार पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी करने की बात चल रही है, उसकी अधिसूचना जारी कर दी गई है, उस पर हम बात करेंगे। और आर ओ ए आर ओ के admit card को लेकर के आप लोग को जो परेशानी हो रही है उस पर हम लोग बात करने वाले हैं। तो जो भी साथी चैनल पर नए हैं और चाहते हैं कि इसी प्रकार की अपडेट आपको घर बैठे आराम से मिल जाया करे, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। चलिए गाइस, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम लोग बात करने वाले हैं बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा यानी बीएड ENTRANCE EXAM की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि आपको चक्षु पब्लिकेशन की मिल जाएगी। आप यहां पर देख सकते हैं पूरी स्टडी गाइड बुक है, सिलेबस के अनुसार बनाया गया है, नवीनतम पैटर्न पर आपको ये जो है बुक देखने को मिल जाएगा। किससे कितने कितने नंबर आते हैं, सिलेबस क्या है, पैटर्न क्या है, वो सारी चीजें आपको इस बुक में देखने को मिल जाएंगी। और इसमें आपको प्रीवियस ईयर पेपर भी देखने को आपको मिल जाएगा और साथ ही साथ पूरी कंप्लीट गाइड है, यानी ये बुक पढ़ लेंगे तो आपका जो बीएड ENTRANCE EXAM है इससे बाहर आपका नहीं आने वाला है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप किसी भी अगर बुक स्टोर पर भी लेना चाहते हैं तो वहां से भी आप ले सकते हैं। साथ ही साथ आप लोगों को स्क्रीन पर यहां पर दो बुक इनकी और दिख रही है, अगर आपको चाहिए तो ये भी आप बुक जो है आप ले सकते हैं। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप ले लीजिए इसको। सबसे पहले आप यहां पर देख सकते हैं रेलवे में तकनीशियन के नौ हजार रिक्त पद भरे जाएंगे। केंद्र सरकार भारतीय रेल में रिक्त पड़े नौ हजार तकनीशियन के पदों पर भर्ती करने जा रही है। देश भर से अभ्यर्थी फरवरी से रेलवे भर्ती बोर्ड की वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। बोर्ड भर्ती के लिए दो चरणों में कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आयोजन करेगी। यानी यहां पर आप देख सकते हैं कि आप लोग जो है ऑनलाइन आवेदन इनकी वेबसाइट से आप कर पाएंगे, वो भी फरवरी से। तो आपका जो आवेदन होगा वो आपका फरवरी से स्टार्ट किया जाएगा। इसकी अधिसूचना जारी कर दी गई है ऑलरेडी। इसमें बताया गया कि आ, आरआरबी ने खाली पड़े तकनीशियन के पदों पर भर्ती के लिए इकतीस जनवरी को अधिसूचना जारी कर दी है। एक अधिकारी ने बताया कि electrical, mechanical, civil, signal and telecom जैसे कई ट्रेड में लगभग नौ हजार तकनीशियन के पद रिक्त हैं। तो आप सभी लोगों को मैं बता दूं, एक भर्ती आपकी एलपी की तो आ ही गई है और एक वैकेंसी आप लोगों को नौ हजार पदों पर आपको तकनीशियन की देखने को मिल जाएगी। ठीक है, तो एक बहुत अच्छी अपडेट है जो लोग रेलवे में जाना चाहते हैं उन सभी लोगों के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगली अपडेट है सत्तर हजार शिक्षक भर्ती। आपको मैं बता दूं कि अभी हम लोग कल वीडियो जब हमने बनाया था तो हमने दोनों चैनल पर, चाहे toppers hint चैनल हो चाहे अपना pariksha veer यूट्यूब चैनल हो, दोनों जगह पर मैंने अपडेट किया था और मैंने ये बताया था कि पैंसठ हजार पदों पर भर्ती आएगी। आज के न्यूज़पेपर में आ रही है कि सत्तर हजार पदों पर शिक्षक भर्ती आएगी, लेकिन अब मैं आपको बता दूं कि जब नोटिफिकेशन आ जाएगा तब चीजें स्पष्ट होंगी कितने पदों पर भर्ती आ रही है। अभी तो सभी लोग अपने अपने तरीके से बता रहे हैं, कोई पैंसठ हजार, कोई सत्तर हजार, कोई एक लाख। मैं आपको बता दूं जब नोटिफिकेशन आएगा तब वहां पर चीजें क्लियर हो जाएंगी। लेकिन एक बात तो क्लियर है कि पैंसठ हजार से कम तो वैकेंसी नहीं आएगी, क्योंकि जो अट्ठाईस हजार पद जो टीआरई टू पॉइंट जीरो में खाली रह गए हैं उसको भी इसी भर्ती में मर्ज किया जाएगा। तो पैंसठ से तो कम किसी कीमत पर नहीं होगा। चलिए फिलहाल पढ़ लेते हैं। यहाँ पर लिखा है शिक्षा विभाग तृतीय चरण की शिक्षक नियुक्ति की तैयारी में जुट गया है। इसको लेकर फरवरी में ही विज्ञापन जारी किया जा सकता है। विभाग जल्दी इस संबंध में सामान्य प्रशासन विभाग के माध्यम से BPSC को अध्याचन भेजेगा। तृतीय चरण में करीब सत्रह हजार पदों के लिए विज्ञापन जारी होने की उम्मीद है। विभाग ने निर्णय लिया कि दूसरे चरण की नियुक्ति के तहत पूरक रिजल्ट अब प्रकाशित नहीं कराया जाएगा। पंद्रह हजार पदों के लिए पूरक रिजल्ट जारी होना था, अब इन पंद्रह हजार पदों को भी तृतीय चरण की नियुक्ति में जोड़ा जाएगा। अब तक दो चरणों में आयोग के माध्यम से चयनित पौने दो लाख से अधिक शिक्षकों को नियुक्ति पत्र दिया गया है। पहले चरण में दो नवंबर 2023 और दूसरे चरण में तेरह जनवरी 2014 को राज्य भर में नियुक्ति पत्र दिया गया था। दोनों चरणों में पूर्व से नियोजित बीस से पच्चीस हजार शिक्षक आयोग द्वारा आयोग द्वारा भी चयन के बाद नियुक्त हुए हैं। तो कुल मिलाकर ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पर फरवरी में आपका विज्ञापन आ जाएगा और उम्मीद है कि मार्च में आपका पेपर भी हो जाएगा लोकसभा चुनाव के पहले। तो एक बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है सभी साथियों को, चाहे आप बीएड हैं, डीएलएड हैं, सीटेट हैं, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। एस्टेट 2024 का भी क्लियर नहीं है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि एस्टेट 2024 वालों को भी मौका दिया जाएगा। अगर नहीं मौका दिया जाएगा तो मैंने कल की भी वीडियो में आपको बताया था कि हम लोग मांग करेंगे कि या तो उनका पेपर करवा कर रिजल्ट निकाल दीजिए, उसके बाद वैकेंसी लाइए, या फिर आप उन लोगों को अपेयरिंग में मौका दे दीजिए। ये दो चांसेस जो है यहाँ पर बन सकते हैं। चलिए तीसरी अपडेट पर आते हैं। तीसरी अपडेट ro aro को लेकर के है। बहुत सारे छात्र ro aro के admit card को लेकर परेशान है क्योंकि इसकी एक लिंक जो है वो जनरेट कर दी गई थी दो दिन पहले ही, लेकिन आप admit card नहीं निकाल पाए। कुछ लोगों ने, शायद एक दो लोगों ने निकाल लिया, कुछ बहुत कम लोगों ने, और उसके बाद सर्वर की समस्या आ गई। तो आपको परेशान नहीं होना, कल आप लोगों का जो है यहाँ पर admit card जारी हो जाएगा। आ, लिखा है कि ro aro भर्ती 2023 की परीक्षा 11 फरवरी को प्रस्तावित है। परीक्षा के प्रवेश पर शुक्रवार को उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की वेबसाइट पर अपलोड होंगे। समीक्षा अधिकारी के तीन सौ चौंतीस और सहायक समीक्षा अधिकारी के सतहत्तर कुल चार सौ ग्यारह पदों के लिए दस लाख उनहत्तर हजार सात सौ पच्चीस लोगों ने आवेदन किया है। तो फाइनली मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर admit card आप लोगों का कल जो है यहाँ पर जारी कर दिया जाएगा और कल आप लोग admit card को डाउनलोड कर पाएंगे। तो आज हमने आपको तीन इंपॉर्टेंट अपडेट बताई। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को आप जरूर लाइक कर दें, चैनल पर आपने तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको इसी प्रकार की अपडेट मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।